नमस्कार, मैं हूं शिवांगी और आप देख रहे हैं A1NEWS Bihar। आज है 29 सितंबर, तो चलिए फटाफट जानते हैं बिहार के हर जिलों की बड़ी खबरों को। पहली खबर सिवान से है, जहां सिवान के भगवानपुर हाट थाना क्षेत्र के चोरमा गांव में मंगलवार की देर रात सड़क पर लूट कर गिरे धारा प्रभावित विद्युत तार के संपर्क में आ जाने से एक बच्चे की मौत हो गई। घटना के बाद आक्रोशित लोगों में विद्युत विभाग के खिलाफ खासा आक्रोश देखा जा रहा है। बताते चले कि घटना के बाद आक्रोशित भीड़ ने विद्युत विभाग के खिलाफ जमकर बवाल काटा और यातायात को घंटों बाधित कर दिया। वहीं घटना में मृतक की पहचान लालजी साहनी का तेरह वर्षीय पुत्र राजा साहनी के रूप में हुई है। घटना मंगलवार की देर रात्रि की है। बताया जाता है कि नाबालिग साइकिल से बाजार से लौट रहा था, इतने में पहले से सड़क पर टूटकर गिरे धारा प्रभावित सर्विस तार के संपर्क में आ गया, जिसके बाद वह तार के संपर्क में आते ही गंभीर रूप से झुलस गया। इधर घटना की जानकारी मिली तो परिजनों से चिंतित हालात में लेकर आनन फानन में सिवान सदर अस्पताल लेकर पहुंचे, जिसके बाद प्रथम जांच के बाद ही डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया। इधर विद्युत विभाग की लापरवाही की वजह से नाबालिग की मौत के बाद स्थानीय लोगों में आक्रोश भड़क उठा है। ग्रामीणों का कहना है कि पूरे गांव का तार जर्जर की स्थिति में है। थोड़े से बरसात की वजह से पूरे गांव की बिजली गुल हो जाती है। तार जर्जर की स्थिति में था, इस पर विद्युत विभाग के कर्मचारियों की नजर थी। इसके बावजूद भी तार को सही समय रह, रहते हुए नहीं बदला गया। वजह यही रही कि आखिर जर्जर तार ने मासूम बच्चे की जान ले ली। सड़क जाम कर बवाल काट रहे लोगों ने विद्युत विभाग से मृतक के परिजनों को उचित मुआवजा दिलाने की मांग की। अगली खबर, नवरात्रि पर्व शुरू होते ही Durga Puja और दशहरा को लेकर पुलिस प्रशासन अलर्ट मोड पर आ गया है। बिहार में विशेष सतर्कता बरती जा रही है। Durga Puja और दशहरा पर कई अप्रिय घटना नहीं हो, इसे लेकर अभी से ही वरीय अधिकारियों को विशेष सतर्क रहने को कहा गया है। पूरे बिहार में दो सौ बाईस जगहों पर संवेदनशील घोषित किया गया है। इसमें पटना के अठारह इलाके शामिल है। पटना के बाद खगड़िया ऐसा जिला है जहां सर्वाधिक ग्यारह जगहों पर अति संवेदनशील बताया गया है। ये वैसे स्थल है जहां पहले कोई न कोई अप्रिय घटना हो चुकी है। सभी डीएम और एसपी को संवेदनशील इलाकों पर विशेष नजर रखने को कहा गया है। इन इलाकों में नियमित शांति समिति की बैठक करनी होगी। सभी पूजा पंडालों में तीस सितंबर तक सीसीटीवी कैमरा लगाने के निर्देश दिए गए हैं ताकि भीड़ प्रबंधक सही तरीके से काम किया जा सके। अगली खबर, यूपी, उत्तराखंड और नेपाल के तराई इलाकों में हुई बारिश के कारण गंगा समेत उत्तर बिहार के कई नदियों में एक बार फिर से उफान है। गंगा नदी भागलपुर के बाद कटिहार में खतरे के निशान के ऊपर पहुंच गई है। वहीं महानंदा नदी कटिहार के तीन स्थानों पर लाल निशान को पार कर चुकी है। उधर कमला मधुबनी में, जबकि अधवारा नदी दरभंगा में खतरे के निशान से ऊपर बह रही है। घाघरा नदी सारण के एक बार फिर से लाल निशान को पार कर गई है। उत्तर वैशाली में बाया, सारण में माही व गंडकी, समस्तीपुर में नून, कटिहार में बरंडी और भागलपुर में घोघा नदी खतरे के निशान से ऊपर है। गंगा नदी का जलस्तर कटिहार के काढ़ा गोला में खतरे के निशान से 11 सेंटीमीटर ऊपर पहुंच गई है। महानंदा कटिहार के आजमनगर में लाल निशान से 20 सेंटीमीटर, धबौल में 26 सेंटीमीटर और कुर्सेला में लाल निशान से 12 सेंटीमीटर ऊपर पहुंच गई है। कमला नदी मधुबनी के जयनगर में खतरे के निशान से 22 सेंटीमीटर और झंझारपुर में 19 सेंटीमीटर ऊपर है। अगली खबर, ऑनलाइन शॉपिंग के जमाने में लोग कई बार फ्रॉड के शिकार हो जाते हैं। कई बार ऐसा होता है कि जो चीज़ ऑर्डर करते हैं डिलीवर हुए पैकेज वो नहीं मिलती, बल्कि उसकी जगह कुछ और ही निकल जाता है। ऐसा ही एक वाकया बिहार में देखने को मिला, जहां एक शख्स ने ऑनलाइन ड्रोन ऑर्डर किया। जब उसने डिलीवरी मैन से पार्सल खुलवाया तो उसमें ड्रोन की जगह आलू निकले। यह देखकर वह दंग रह गया। इसका वीडियो अब सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। ये वीडियो बिहार शरीफ का बताया जाता है। वायरल वीडियो के मुताबिक एक शख्स ने ऑनलाइन शॉपिंग कंपनी मीशो से ड्रोन ऑर्डर किया था। जब डिलीवरी मैन पार्सल लेकर आया तो उसे देखकर कुछ अजीब लगा। फिर उसने वीडियो बनाया और डिलीवरी मैन से ही पार्सल खुलवाया। डिलीवरी मैन ने जब पार्सल खोला तो उसमें से ड्रोन की बजाय आलू निकले। जिस शख्स ने ये पार्सल मंगवाया था उसका नाम चैतन्य कुमार बताया गया है। यह वाकया 25 सितंबर का है। चैतन्य ने मीशो से ड्रोन ऑर्डर किया था। वीडियो में उन्होंने बताया कि पैकेज को देखकर उन्हें पता चल गया था कि ये फ्रॉड है। यह parcel shadow packs courier company की ओर से डिलीवर किया गया। डिलीवरी मैन का नाम रवि कुमार बताया गया है। फिलहाल इस मामले में आगे क्या कार्रवाई हुई इस बारे में कोई जानकारी नहीं है।